pragya mishra जी ने निमंत्रण दिया है। मैं आपको टीवी में देखता था, संजोग से आज आपसे पहली मुलाकात है कि pragya mishra जी कब प्रकट होती हैं।
Om Prakash Rajbhar जी से हम मुलाकात करने के लिए आए हैं, तो भैया वो आवेला लेकिन हमका बहुत ज़्यादा लेट होवेला, वो हमारा वेट करेला, लेकिन आज बात करेंगे, बहुत मजा आएगी। आवेला आवेला।
और जब हुआ गरम दूध पीते समय बिल्ली चल जाती है तो माठा फूक फूक के पीती है।
हाँ। <laughs> तो माथा फूक फूक करती है।
<laughs>
<laughs> ठीक।
आपका ultachasma भी मैं देखता हूँ।
अरे बहुत बढ़िया, धन्यवाद सर, धन्यवाद, बहुत ही बढ़िया।
<laughs>
<laughs> आपको शिवपाल यादव और अखिलेश यादव में से ठीक नेता कौन लगता है?
शिवपाल यादव।
अखिलेश, अखिलेश यादव।
अखिलेश जी खाली कमरे में बैठ करके खाली वो दगे हुए कारतूस इकट्ठा कर रहे हैं। अमेरिका से पढ़ के आए हैं, विरासत में राजनीति मिल गई है, तो धरातल की खबर तो है नहीं।
अरे दाने बहुत डाले राजभर जी, लेकिन समाजवादियों ने हाथ नहीं आगे बढ़ाया।
नहीं, लोग दाना डाल रहे हैं, लोग बुला रहे हैं, Om Prakash Rajbhar नहीं जा रहे हैं। यो नंबर एक के झूठा है।
हम्म
ये तो साधु महात्मा, इनको तो मंदिर में जाके घंटा बजाना चाहिए, ये तो झूठा ही यहाँ बैठे हैं।
हम्म ओवैसी अभी है साथ में कि ना ही है साथ में?
ना ही हमारे साथ अभी ना बायन, अभी ना बायन।
अभी ना भाई। अच्छा।
रेलवे बेच दिया, बैंक बेच दिया, एलआईसी बेच दिया, बीएसएनएल बेच दिया, कोयले की खदान बेच दिया, पूरा देश सब बेचने पर लगे हैं। आहिर गडेरी कुनबी कोयरी भर चमार मुसहर धोबी खटीक पासी केवट बिंद मलाह जुल्हा दुनिया अंसारी शेख सैयद पठान चौहान ठाकुर ब्राह्मण बनिया लाला गोंड खरवार भूमिहार बिहार नाई, ये जातियां जो हैं आज़ादी के बाद से ये उपेक्षित हैं।
हाँ हाँ हाँ।
गुजरातियों का कब्जा भारतीय जनता पार्टी पर हो गई बा।
हम्म
उत्तर प्रदेश का राज्यपाल गुजराती, सीबीआई का चीफ गुजराती, ईडी का चीफ गुजराती, आरबीआई का चीफ गुजराती, वित्त मंत्री गुजराती, गृह मंत्री गुजराती, प्रधानमंत्री गुजराती, देश बेचने वाला गुजराती, देश खरीदने वाला गुजराती, देश का रुपया लेके भागने वाला गुजराती, बड़े बड़े कारपोरेट,
हम्म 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 तो देश देश का विकास, देश का विकास कर रहे हैं गुजराती मिलकर, तो गुजरातियों से इतनी दिक्कत का है?
अरे देश लूट रहे हैं। देखिए, हम बहुत गरीब परिवार के हैं।
हाँ।
पहली बात कि हम खेत में बैलों से जुताई करके अन्न पैदा करके हम लोग खाते थे। हमने टेम्पू बनारस में ग्यारह महीना चलाया, टेम्पू चलाया, फिर उसको डिस्चार्ज करा के जब घर ले आए तो एक जीप खरीदा, तो उस जीप को मैं खुद ड्राइवर कर, ड्राइविंग करता था, कंडक्टर रखा और सवारी में चलाया।
अच्छा।
और 2022 में भागीदारी संकल्प मोर्चा की सरकार बनेगी तो आपको पहला निमंत्रण दूंगा बुलाने के।
हम्म क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद।
<laughs>
देखेला, सोचेला, परखेला, तब जाकर वोट देवेला। तो कहते हैं जो Om Prakash Rajbhar को समझ लेगा वो उत्तर प्रदेश की राजनीति को समझ लेगा। तो आज हमारे साथ हैं सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री Om Prakash Rajbhar जी, वर्तमान सरकार के पूर्व मंत्री राजभर जी। तो ये ऐसे नेता हैं जो कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, लेकिन होता कुछ और है। तो आज इनसे बात करके बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाली है। लेकिन सबसे बढ़िया बात है कि ये बातें बड़ी धुआंधार और बड़ी मज़ेदार करते हैं। नमस्कार सर,
नमस्कार आपको।
अच्छा, हमने सुना है कि शिवपाल यादव के साथ आप संपर्क में हैं और जहां राजभर जाएंगे वहां शिवपाल यादव भी जाएंगे। आपको शिवपाल यादव और अखिलेश यादव में से ठीक नेता कौन लगता है?
शिवपाल यादव वो नेता हैं, धरातल पे काम किए, जनता के बीच में रहे हैं, एक एक वोट को जोड़े हैं, इस नाते वो नेता हैं शिवपाल जी।
शिवपाल यादव। हम्म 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 तो कहा कहते हैं कि अखिलेश यादव सीएम अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे।
नहीं, जो उन्होंने किया उसके लिए कहते हैं बढ़िया काम किया कि और बढ़िया काम थोड़ा देते हैं।
अच्छा।
अगर वो बढ़िया किए होते तो अड़तालीस सीट काहे पाते?
हम्म
<laughs> सवाल तो यो बा, अड़तालीस मिलल।
हम्म हाँ, ठीक सवाल बा, सही, ठीक सवाल बा।
हाँ? <laughs> तो काम पे जनता जो देखती है ना कि कहाँ का हो रहा है, उस हिसाब से जनता रिजल्ट देती है।
हम्म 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 हम्म
अब तो सब लोग आज विधानसभा कार्रवाई खत्म, अब सबको मिल गया कि जाओ अब जनता की अदालत में, अब जनता की अदालत में जाके अपना अपना निवेदन करो, कौन कौन लोग आते हैं कौन नहीं आते हैं, ये तो बाईस के बाद तय होगा।
हम्म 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 हम्म। राजभर जी एक तरफ कहते हैं कि भैया अखिलेश यादव बढ़िया सीएम होंगे और दूसरी तरफ कहते हैं कि बीजेपी अगर हमारी शर्तें मान ले तो हम बीजेपी बीजेपी की तरफ चले जाएंगे। तो मतलब राजभर जी की जो लुटिया है, कभी इधर ढनक रही कभी उधर ढनक रही, तो काहे गिर तना जाई।
नहीं, कभी नहीं गिरेगा।
हाँ हाँ
देखिए, हम लोग पूर्वांचल की माटी से आते हैं और इतना गारंटी के साथ हम कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की सियासत, उत्तर प्रदेश की जो सियासत है, इतना तो आपको एहसास हो गया होगा कि हाँ, पूरे उत्तर प्रदेश की सियासत ओम प्रकाश के राजभर राजभर के इर्द गिर्द घूम रही है।
हम्म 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 हम्म
सारे लोग Om Prakash Rajbhar को चाहते हैं कि वो मेरे साथ आ जाए, मेरी सरकार बन जाए।
हम्म
हम चाहते हैं कि बहुत दिन ये समाज आपके साथ रहा है, आप लोग हमारे साथ आ जाइए, हम सरकार बना के दिखावें।
हम्म आप कहते हैं, आपने अक्सर कहते हुए दिखे हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को बनना चाहिए और दूसरी तरफ आप ये कहते हैं कि योगी जी अच्छे सीएम होंगे, तो ये तो थोड़ा कंफ्यूजन जनता थोड़ा क्लियर नहीं कर पा रही है।
नहीं, हम देखिए, हम तारीफ करते हैं काम करने वालों की।
हाँ हम्म तो, तो योगी जी काम नहीं कर पा रहे का?
जैसे कांग्रेस पार्टी की नहीं, कांग्रेस योगी जी बहुत मेहनत करते हैं, दौड़ते बहुत हैं, लेकिन उनका हथवा बांध दिया गया है <laughs> वो कर नहीं पाते हैं।
हम्म हाँ हाँ जी।
और अखिलेश जी हैं, वो बेचारे अमेरिका से पढ़ के आए हैं, विरासत में राजनीति मिल गई है, तो धरातल की खबर तो है नहीं।
हम्म अच्छा, दाने बहुत डाले राजभर जी, लेकिन समाजवादियों ने हाथ नहीं आगे बढ़ाया।
नहीं, लोग दाना डाल रहे हैं, लोग बुला रहे हैं, Om Prakash Rajbhar नहीं जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा, राजभर जी सुबह शाम को तो बीजेपी को गरियाते हैं और सुबह जाकर के चाय पियाते हैं, मतलब लोग समझ ही ना पा रहे हैं कि आज राजभर जी क्या करने वाले हैं।
देखिए, राजभर जी जब मंत्री रहला तो स्वतंत्र देव पटेल भैया भी मंत्री रहला, तो हमहू उन्हू एक साथे बैठब उठब चाय पियत रहली।
हाँ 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 हम्म हम्म
संबंध तो वो मंत्री पद से उनको हटा करके लोगों ने एक जिम्मेदारी प्रदेश की दे दिया, तो संबंध हमारा उनका है, तो संबंध के वजह से हम जाते आते हैं, चार बार मिल चुके।
हम्म तो लोग तो यह कहल बा कि आपको तो अमित शाह फोन किए रहे।
देखिए, तर्क, ये शक के शक को कोई दूर नहीं कर सकता।
हम्म।
आज तक जब से मैं हटा हूँ सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करने के लिए, जब अमित शाह जी ने कह दिया कि हम लागू नहीं करेंगे तो हमने इस्तीफा दे करके हम कह लीजिए इस्तीफा, कहा ये राज्यपाल को दीजिए, हम कहे एक, एक कापी आप पकड़ो, एक कापी पीएम को देते हैं, पीएम को एक कापी दिया, आया सीएम को दिया, राज्यपाल को दिया, और हम निकल लिए इनके दफ्तर से, हम कहे जय सुहेलदेव, और कह के चल दिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब लोग तर्क करते हैं कि हुआ जा रहे हैं, अरे भैया काहे जाएं?
हम्म।
और जब हुआ गरम दूध पीते समय बिल्ली जल जाती है तो माठा फूक फूक के पीती है।
हाँ। <laughs> तो माठा फूक फूक कर पी रहे हैं।
<laughs>
<laughs> ठीक बात है। अच्छा ये बताइए राजभर जी, आपने चलिए क्लियर नहीं किया कि मुख्यमंत्री कौन बन रहा है, चलिए कोई बात नहीं, बाद में पूछेंगे तो वक्त बता ही देगा कौन बन रहा है। लेकिन सबसे बढ़िया बात कि आपको क्या लगता है कि अभी 2022 में किसका पलड़ा भारी होगा? अच्छा चलिए चार नेताओं का नाम ले रहे हैं, ठीक है, आपको अपने हिसाब से नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 लग-, रखना है, ठीक है, आपको नंबर देना है। मोदी, योगी, अखिलेश, माया, बताइए नंबर 1 2 3 4 कौन?
जीरो जीरो गोल का गोल, ये गोलमोल है।
सब गोल, सब गोल। हाँ
मोदी जी पूरे देश को गोलमाल बना दिए, कहे कि देश बिकने नहीं दूंगा, और देश को बेच दिए।
हाँ, और योगी जी, हाँ हाँ,
योगी जी ने कहा कि हम सबका साथ सबका विकास करेंगे, रोज हिंदू मुसलमान बोलते हैं, लड़ाने की बात करते हैं, नफरत की बीज बोते हैं, तो ये कौन सा नंबर दिया जाए?
हम्म हम्म हम्म,
Zero number.
तो अखिलेश, अखिलेश यादव,
अखिलेश जी खाली कमरे में बैठ करके खाली वो दगे हुए कारतूस इकट्ठा कर रहे हैं।
हम्म, तो कोशिश, कोशिश तो किया अब आप समाजवादी पार्टी ज्वाइन करने की।
<laughs> नहीं नहीं, हम ज्वाइन, हमारी तो पार्टी है।
हाँ माफ कीजिएगा, समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन।
<laughs> नहीं, हमने प्रयास नहीं किया।
हाँ हाँ हाँ, हम्म हम्म हम्म, हाँ
हम तो आज भी कह रहा हूं, आज भी कह रहा हूं, हमारा दरवाजा खुला है, हमारा दरवाजा खुला है कांग्रेस के लिए, बहुजन समाज पार्टी के लिए और समाजवादी पार्टी के लिए।
हाँ
ये लोग आवे हमारे में शामिल होना चाहें तो हम उनका स्वागत करते हैं, गरम गरम चाय भी पिलाएंगे।
हाँ, क्या बात है। तो हम Om Prakash Rajbhar जी को मुख्यमंत्री बनते हुए कब देखेंगे, ये बताइए।
अब देखिए, अब वो टाइम आएगा जब लोग चाहेंगे,
हम्म, हाँ, टाइम तो आवेला, 2022 का चुनाव आवेला।
आई जल्दी आई।
हाँ
अब प्रदेश की जनता को विकल्प की तलाश है।
हाँ
जैसे देश में लंबे समय तक कांग्रेस शासन किया तो विकल्प में जनता पार्टी आई, फिर जनता दल आया, फिर उसके बाद कोई नहीं मिला, फिर कांग्रेस आ गई।
हाँ, हम्म
तब मोदी जी से जनता जौन हो अब समझ गई बा कि गुजराती हुए भैया।
हम्म हम्म, हाँ,
जिस देश का शासक, जिस देश का राजा व्यापारी हो, उस देश की प्रजा कंगाल तो होना है। वो समझ रही है प्रदेश देश की जनता कि अब देश बर्बाद हो रहा है। पूरा संविधान के दायरे में सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जात, जनजात, ये कमजोर जो पढ़ लिख करके फोर्थ क्लास में रेलवे में सबसे ज़्यादा नौकरी रेलवे में मिलती थी, लेकिन मोदी जी ने ख़त्म कर दिया कि अब नौकरी गई।
हम्म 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 हम्म
अब वो पढ़ लिख करके नौजवान क्या करेगा बेकार? मोदी जी ने कहा ना कि हम देश बिकने नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
रेलवे बेच दिया, बैंक बेच दिया, एलआईसी बेच दिया, बीएसएनएल बेच दिया, कोयले की खदान बेच दिया, पूरा देश सब बेचने पर लगे हैं। और ये जान लीजिए, पूरे देश को अभी पता नहीं है, स्थिति प्रदेश को नहीं पता है, इस देश में गुजरातियों का कब्जा भारतीय जनता पार्टी पर हो गई बा।
हम्म।
उत्तर प्रदेश का राज्यपाल गुजराती, सीबीआई का चीफ गुजराती, ईडी का चीफ गुजराती, आरबीआई का चीफ गुजराती, वित्त मंत्री गुजराती, गृह मंत्री गुजराती, प्रधानमंत्री गुजराती, देश बेचने वाला गुजराती, देश खरीदने वाला गुजराती, देश का रुपया लेके भागने वाला गुजराती, बड़े बड़े कारपोरेट।
हम्म। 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 तो देश देश का विकास, देश का विकास कर रहे हैं गुजराती मिलकर, तो गुजरातियों से इतनी दिक्कत का है?
अरे देश लूट रहे हैं, वो देश लूट रहे हैं।
हम्म।
आने वाले दिनों में घरों में, जिस घर में आज के तारीख में जिस घर में भो, बढ़िया भोजन बनता था, आज एक टाइम दाल बन रही है, आलू और प्याज से काम चला ले रहे हैं।
हम्म। अच्छा, आपको नहीं लगता कि ये पाँच साल राजभर जी ने बीजेपी के साथ लड़ाई लड़ाई करके एकदम बेकार कर दिए? मंत्री रहते तो पिछड़ों का कुछ कल्याण हो जाता।
नहीं होता, नहीं होता।
हम्म।
जो मैं चाहता था वो करने को तैयार नहीं थे। वो कह रहे थे कि हमारे साथ,
अच्छा, आज आप खुल कर बोलिए कि बीजेपी का है, मतलब आपको, आप मंत्री भी रहे लेकिन बीजेपी सीरियस का है नहीं ली राजभर जी को?
देखिए राजभर जी झगड़ा झंझट नहीं, हम उनके वादे पे काम करते थे।
हाँ।
जो उन्होंने हमसे वादा किया था कि हम एक समान अनिवार्य और फ्री शिक्षा लागू करेंगे, घरेलू बिजली का बिल माफ करेंगे, हम सामाजिक न्याय समिति जो पिछड़े समाज को 27 परसेंट रिजर्वेशन है उसको हम जो रिपोर्ट है उसको लागू करेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने हमसे वादा किया था कि सबका साथ सबका विकास करेंगे, लेकिन किया क्या? कुछ नहीं किया। अरे एक टेफियो हम देले होतन, एक टाफी भी दिया होता, एक हमारा मुद्दा भी लागू किया होता तो हम मानते कि नहीं इनके साथ रहा जाए।
हम्म। हम्म।
अब वहाँ कुछ नहीं मिल रहा है। हम अगर पाँच साल के बाद छोड़ते तो यही देश प्रदेश के लोग कहते कि ये मलाई खा लेला से तब निकलल है।
हम्म। हम्म।
इस नाते हमने सोचा कि बढ़िया बढ़िया है कि एक समय था कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर वंचित समाज को जब हिस्सा कांग्रेस ने नहीं दिया तो कानून मंत्री से उन्होंने इस्तीफा दे दिया था केंद्रीय मंत्रिमंडल से। तो उनके इतिहास को मैंने पढ़ा था। हमने भी कहा कि जब ये हमको हिस्सा नहीं दे रहे, अधिकार नहीं दे रहे हैं, तो हम इस्तीफा दे के चल रहे हैं, हम इनके साथ नहीं रहेंगे।
अच्छा राजभर जी, योगी जी से आप बहुत ही ज़्यादा नाराज रहते हैं, तो काहे नाराज रहते हैं? मतलब आप ये समझ नहीं आता कि हमेशा उनको खरी खोटी सुनाते रहते हैं, काहे पीछे पड़े हैं योगी जी के?
देखिए, योगी जी जिस दल में शामिल हैं उस दल के मुखिया ही झूठ बोलते हैं।
हम्म, आई। हम्म।
उस दल के मुखिया माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने जनता के बीच में कहा कि हमारी सरकार बना दो, हम भारत को सोने की चिड़िया बना देंगे।
हम्म। हम्म, आई।
दूसरा उन्होंने वादा किया कि जब जनता ने उनको वोट दे दिया कि भाई चलो तुम सोने की चिड़िया बनाओ, तो सोने की चिड़िया न बना के उन्होंने कहा कि अब विश्व गुरु हम बनाएंगे।
हम्म, हम्म। हम्म।
विश्व गुरु बनाते बनाते उसको भी नहीं कर पाए, तो फिर उन्होंने अब कहा कि आत्मनिर्भर बन जाओ, तो उन्हीं के तो चेला ये हैं।
हम्म।
उन्होंने कहा था कि महंगाई कम करेंगे, आज उठा के देखिए गैस सिलेंडर गैस सिलेंडर फ्री में दिए, दुगुना दाम कर दिए। जो 400 का था आज 900 के आसपास हो गया।
हम्म। हम्म।
जो सरसों का तेल पचास रुपया था आज ढाई सौ बिक रहा है।
हम्म।
जो अरहर की दाल पंचावन रुपया थी आज सवा सौ बिक रहा है।
हम्म।
पेट्रोल जो साठ रुपया था वो सौ पार कर गया। जो डीजल था जो पंचावन रुपया आज सौ पहुंचने वाला है। तो ये उसी गोल के बजनिया है, यो नंबर एक के झूठा है।
हम्म। हम्म।
ये तो साधु महात्मा, इनको तो मंदिर में जाके घंटा बजाना चाहिए, ये तो झूठा ही यहाँ बैठे हैं, इनको यहाँ नहीं रहना चाहिए, शोभा नहीं देता है।
हम्म। तो आप कहते हैं कि अभी आपने कहा कि आप ना योगी जी को मुख्यमंत्री बनावे चाहते हो ना अखिलेश जी को चाहते हो, तो क्या चाहते हो कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, किसको बना रहे हैं आप?
नहीं, हम सरकार बनाना चाहते हैं।
हम्म।
हम सरकार बना के हमने रिहर्सल देखा इसी यूपी में बहुजन समाज पार्टी और भारतीय जनता पार्टी ने छः छः महीने के सीएम का समझौता किया।
हम्म। हाँ।
उत्तराखंड में चार साल में तीन सीएम हो गए। तो हमने एक भागीदारी संकल्प मोर्चा बनाया है।
हम्म। हम्म, आइए सर।
हम लोगों ने लीडर पैदा शुरू किया।
हम्म, हम्म, हम्म।
विभिन्न पार्टियों में लोडर हैं, जैसे चाहे वो राजभर हो, चाहे पाल हो, प्रजापति हो, कुम्हार हो, नाई हो, गुण कोई जाति का हो, वो वहाँ लोडर बना हुआ है।
हम्म, हम्म। हाँ। हम्म।
जब ब्राह्मण के ऊपर अत्याचार होता है तो वो लोडर नहीं बोलता है।
हम्म।
जब राजपूत ब्राह्मण भूमिहार यादव के
अच्छा, संकल्प, संकल्प मोर्चा से याद आया, ओवैसी अभी, अ, हैं साथ में कि ना ही है साथ में?
ना ही हमरे साथे अभी ना बायन, अभी ना बायन।
अभी ना बने। अच्छा, ओवैसी से आपका मामला सब खराब कैसे हो गया? मतलब जो, जो दवाई से ओवैसी को एलर्जी है वही दवा आप सुबह चाय के साथ टिकिया लेते हैं।
अरे कोई नहीं नहीं, हमको देखिए किसी से एलर्जी नहीं है, एलर्जी हमको किसी से
हम्म। नहीं, ओवैसी को तो एलर्जी है जिस दवा से, वो दवाई तो आप सुबह चाय के साथ ले लिए।
नहीं नहीं, देखिए ना उनको एलर्जी है ना किसी को एलर्जी है। एलर्जी सबसे ज़्यादा भाजपा को है, इस नाते कि लामबंद बाईस परसेंट वोट मुसलमानों का है।
हम्म। हम्म, हम्म।
कभी समाजवादी पार्टी इस्तेमाल करती है, कभी कांग्रेस इस्तेमाल करती है, कभी बसपा इस्तेमाल करती है।
हम्म।
सब ये इस्तेमाल होने वाले जैसे आलू की तरह ये तरकारियों में पड़ जाएंगे, रसेदारों में पड़ जाएंगे, चोखों में पड़ जाएंगे, सब जगह इस्तेमाल हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म,
तो ये इस्तेमाल ना हो, इसके लिए वो वैसी प्रयास कर रहे हैं। तो लोगों को लग रहा है कि ये तो मामला बिगड़ेगा।
हम्म।
जहाँ से हम आते हैं पूर्वांचल में बारह से बाईस परसेंट अकेले हमारी जाति है, वहीं तीन परसेंट प्रजापति है, वहीं तीन दशमलव दो परसेंट पाल है, वहीं चार परसेंट प्रजापति ये कुशवाहा है, वहीं चार परसेंट पटेल है, वहीं सारी जातियों का मिला करके जो गणित हमारा है वो गणित जाता है तैंतालीस प्रतिशत पर, और बाईस परसेंट उनका जब लोग जोड़ रहे हैं तो पैंसठ, सौ में पैंसठ हमारा बा, यही से लोग परेशान बा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ। तो हमारे इंटरव्यू की एक खासियत होती है भैया, है तो बताएं आपको कि हमारे इंटरव्यू में हम एक गेम खेलते हैं।
हाँ बताइए।
हालांकि ओलंपिक का समय चल रहा है सर, आइए यहाँ दिखाएंगे, ये पीछे जो है लखनऊ के मीनारे, मीनारे हैं। तो हमारा जो इंटरव्यू में खासियत ये है कि हम जो गेम खेलते हैं उसमें हम कई सारे नाम लेते हैं जिसमें आपको एक शब्द में जवाब देना होगा। काहे कि दो हज़ार बाईस का ओलंपिक आने वाला है और ओलंपिक का समय है, तो हम तो हाँ, तो प्लेयर आप है ना हमारे सामने।
प्लेयर तो, तो प्लेयर तो तैयार हो, प्लेयर <laughs> नहीं।
बाईस।
2022 भागीदारी संकल्प मोर्चा का होगा।
हम्म हम्म
भागीदारी संकल्प मोर्चा सरकार बनाएगा और सरकार बना करके जो मुद्दे हमारे हैं उसको लागू करके दिखाएंगे।
हम्म। अच्छा, एक शब्द में अखिलेश यादव, आइए, योगी आदित्यनाथ, मोदी, सुभाषपा, अरुण राजभर,
नहीं। <laughs> नहीं। नहीं। हाँ। <laughs> नहीं। <laughs> नहीं, ये तय करेगा भागीदारी संकल्प मोर्चा।
Om Prakash Rajbhar, लखनऊ।
हाँ, लखनऊ में तो हम लोग हैं।
नहीं नहीं, एक शब्द में कुछ बोलना है, मतलब कुछ बोलना पड़ेगा आपको।
देखिए, लखनऊ एक नवाबों की नगरी।
हम्म हम्म
अब अगर हम शुरू करेंगे लखनऊ के विषय में तो लखनऊ को मायावती जी ने मायावती जी ने लखनऊ को नवाबों की नगरी बना दिया।
हम्म। अच्छा, मा, मायावती, हाँ
अब आप कहेंगे कि मायावती क्या जा रहे हैं।
हाँ, सवाल सवाल तो बनेगा ही, लोग सवाल उठाएंगे, हमारे दर्शक पूछेंगे।
<laughs> हम दस नब्बे पर खड़े हो जाएं तो मायावती जी की याद आती हैं।
हम्म
हम अगर दस नब्बे से निकलें एयरपोर्ट की तरफ तो मायावती जी याद आती हैं।
हम्म
अगर हम दस नब्बे से और आगे बढ़ें गोमती रिवर फ्रंट तो अखिलेश जी याद आ, आ जाते हैं।
हम्म हम्म
अगर हम पहुँचे, हमको जाना अगर दिल्ली, हम आगरा एक्सप्रेस वे पे जाते हैं तो हमको अखिलेश जी आ जाते हैं। जब कभी मैं लोक भवन में बैठता था तो मैं सोचता था कि एक तो कोप भवन था, ये लोक भवन बनवाया किसने, तो नाम आया अखिलेश ने बनवा दिया।
हम्म हाँ।
अब इस बात को हम कहते हैं तो लोग तर्क सोचते हैं कि यार ये अखिलेश के साथ जाएगा कहा, मायावती के यहाँ जाएगा। जब कांग्रेस की बात करते हैं कि मोदी जी जो बेच रहे हैं वो कांग्रेस ने बनवाया है, मोदी जी ने कुछ नहीं बनवाया, कांग्रेस की बनी बनाई संपत्ति जो देश की है उसको बेच रहे हैं, तो लोग कहते हैं कांग्रेस जा रहे हैं।
ऐसे बहुत कम नेता होते हैं जो अपनी खुलकर बातें करते हैं, बहुत कम नेता होते हैं राजभर।
नहीं, देखिए, हम लोग नेतागिरी नहीं करते, हम लोग सच का सामना करने के लिए निकले हैं और सच बोलते हैं।
हम्म हम्म।
सच कड़वा होता है लेकिन उसको लोग सुनते हैं।
अच्छा, हाँ, हम पराजित।
सत्य परेशान हो सकता है, पराजित कभी नहीं हुआ है।
सर बहुत बढ़िया, आपसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा सर, आप बसपा में रहे, बसपा छोड़ दिया आपने 2004 में और फिर अपनी पार्टी का गठन किया, तो कैसे क्या सोचा कि अब अपनी पार्टी बनाई जाए?
देखिए, हम बहुत गरीब परिवार के हैं।
हाँ हम्म
पहली बात कि हम खेत में बैलों से जुताई करके अन्न पैदा करके हम लोग खाते थे। खेत बैलों से दस बीस जोत करके अपने हाथ से तब मैं पढ़ने जाता था।
अच्छा।
भाई की तबीयत खराब हुई तो बी एच यू जब उसको भर्ती किया तो भर्ती करने के बाद हमने टेम्पू बनारस में ग्यारह महीना चलाया, टेम्पू चलाया।
आइए सर। हम्म अच्छा।
फिर उसको डिस्चार्ज करा के जब घर ले आए तो एक जीप खरीदा, तो उस जीप को मैं खुद ड्राइवर कर ड्राइविंग करता था, कंडक्टर रखा और सवारी में चलाया। हमारे गांव में एक फूलपुर सिंदूरा रोड है, उसी पे हम रोज़ चलाते थे उसको, तो पैसा कमाते थे तो भाई की दवाई करते थे।
हम्म हम्म
वो जब जीप से आमदनी नहीं हो पाई तो हम लोगों ने कमर्शियल खेती शुरू किया। फिर हम लोगों ने टमाटर, आलू, गोभी, भंटा ये सब पैदा करके हम ले जाने लगे मंडी, उससे कमाए।
हम्म
तो उसी बीच एक घटना हमारे यहाँ गांव में घटी, हमारे पड़ोस को डकैती पड़ गई।
हम्म हाँ।
तो डकैती पड़ने के बाद हम जो है लखनऊ आए डीजीपी से यहाँ मिलने के लिए, और उधर हम कांसी राम जी के मीटिंग में चोरी छुपे घर के पिताजी के चोरी से जाते थे।
हम्म।
कांसी राम जी के विचार हमको बहुत अच्छे लगे, तो मन हमने बनाया कि इनके साथ हम राजनीति करेंगे। तो चोरी चोरी हम कांसी राम जी की मीटिंग में जाते थे, पिताजी की चोरी, पिताजी की मंशा, माताजी की मंशा थी कि ये पढ़े, लेकिन हम पढ़ाई के साथ साथ हम उनके साथ भी राजनीति में करने तो चौदह साल लगातार फिर हमने जब खेती का काम बंद किया तो राजनीति में कूद गए और छियानवे में चुनाव लड़े, सोलह सौ छिहत्तर वोट से हार गए।
अच्छा। अच्छा। हम्म, राजनीति भी करना चाहते, इंटरेस्ट है, हाँ। हम्म। हम्म।
हारने के बाद मायावती जी से हो गया झगड़ा।
हाँ।
झगड़ा इस झगड़ा नहीं नहीं नहीं
किस मामले पे हो गया? कुछ संत कबीर नगर का?
अंबेडकर ग्राम विकास योजना बनी, तो हमारा झगड़ा था कि मायावती जी से कि बहन जी जो भी विकास का काम हो सभी बस्तियों में सभी जातियों के लिए हो, लेकिन अधिकारी उनको गलत फीडबैक देते थे, हम उनको बताते थे तो हमारी बात मानती नहीं थी।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस वजह से लेकर के हमारे यहाँ जैसे भदोही का नाम उन्होंने बदला तो हमने कहा भदोही भरों की राजधानी थी, वहाँ एक भर शासक का नाम से रखिए।
हम्म।
बनारस में उन्होंने दो तीन सौ शेड्यूल का schedule tribes I S P C S coaching centre खोला, तो हमने कहा कि दुनिया को हो न हो पिछड़े समाज की बावन परसेंट आबादी इसमें कुछ भर्ती हो जाए।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये नहीं, हम कहते एक अलग से कोचिंग खोल दीजिए ताकि इनके भी बच्चे पढ़ लिख करके डॉक्टर मास्टर इंजीनियर कलेक्टर बन सके।
पढ़ ले।
तो उन्होंने कहा कि चलो तुम बहुत बोलते हो, अभी बाद में विचार करेंगे।
हम्म।
फिर उसके बाद जो है एक झगड़ा हुआ बहन जी से ही लखनऊ में मीटिंग में, और जब झगड़ा हुआ तो हमने कहा कि बहन जी अपनी जय सुहेल दे, <laughs> हम चल दिए उनसे छोड़ के।
हाँ, हाँ, हाँ। जय सुहेलदेव। <laughs> अच्छा, आप बसपा में रहे, आप नाराज हो गए, फिर बीजेपी में रहे, उनसे भी नाराज हो गए, ओवैसी के साथ रहे, उनको आपने नाराज कर दिया, तो किसी से बनती क्यों नहीं है आपकी?
देखिए हम हक की बात करते हैं, हिस्सेदारी की बात करते हैं, लड़ाई की बात करते हैं कि हाँ नहीं, हम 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 जो हमारी जो सोच है कि देश में अमन चैन कायम हो, भाईचारा कायम हो, हम सब लोग मिल के रहें, भारत के रहने वाले लोग हैं, हम नफरत क्यों पैदा करें।
हाँ, आइए सर। हाँ, चलते चलते बात करेंगे सर। हाँ। हाँ जी। हम्म।
हम बेहतर शिक्षा, देश समाज सभी तरक्की करेगा प्रदेश जब शिक्षा बेहतर हो। आज भी साठ परसेंट अशिक्षा है देश में, कौन जिम्मेदार है?
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
आज कानून बना दिया, हम तो गारंटी के साथ कहते हैं सरकार बनेगी कानून बनाऊंगा, स्नातकोत्तर तक कापी किताब फीस दवाई भोजन वजीफा कपड़ा सब दूंगा, झोला मोजा जूता बैग सब कुछ दूंगा, साइकिल दूंगा, फ्री में शिक्षा दूंगा स्नातकोत्तर तक।
हम्म। हम्म।
जो माँ बाप अपने बेटा बेटी को स्कूल नहीं भेजेगा उस माँ बाप को जेल भेज के दिखाऊंगा, कैसे नहीं भेजेगा स्कूल।
हम्म। हम्म।
ये कानून हम बनाने के लिए हम एकदम अडिग हैं। जब तक शिक्षा नहीं होगी तब तक वो जागेगा नहीं, तब तक वो अपने इतिहास को नहीं पढ़ेगा, अपने देश की व्यवस्था को नहीं समझेगा, तब तक वो रोजगार की तरफ नहीं जाएगा। जो अशिक्षित है उसके रहन सहन, जो शिक्षित शिक्षित है उसके रहन सहन में जमीन आसमान का फर्क है। जैसे हम आपने कहा ना कि योगी जी का विरोध करते हैं, योगी जी का विरोध हम उनके मुद्दों पर करते हैं।
हाँ, हाँ। आइए। हम्म।
जैसे योगी जी ने अभी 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 हाल में इन्होंने जनसंख्या नियंत्रण कानून ले आया, लेकिन पता नहीं कहाँ पढ़े लिखे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
एक तरफ बच्चा पैदा करने का ये छः हज़ार रुपया देते हैं, और न पैदा करने का दो हजार।
हम्म।
ये कौन सा कानून बनाए भैया? तुम आप कानून बनाना है।
हम्म। कहते हैं कि जनसंख्या का नियंत्रण हो जाएगा इस कानून से एकदम।
नहीं नहीं, कानून से नहीं हो सकता।
हम्म।
ये महिलाओं को स्नातकोत्तर तक फ्री अनिवार्य शिक्षा दें, उनको शिक्षित करें, तो हम गारंटी करते हैं कानून की कोई जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
जब वो शिक्षित होंगी, जो परिवार शिक्षित है उस परिवार में अपने आप जनसंख्या नियंत्रण है।
हम्म।
तो हम तो शिक्षा की तरफ बल दे रहे हैं और वो कानून बना रहे हैं उल्टा, तो हम इसी से उनका विरोध करते हैं।
तो एक आखिरी सवाल कि लखनऊ में एक रिपोर्टर है pragya mishra, उसको आप कैसे जानते हैं, उनके बारे में क्या जानते हैं?
देखिए, मैं तो संजोग से आज आपसे पहली मुलाकात है, मैं तो आपको सलाम करता हूं पहले। और दूसरी बात कि मैं आपको टीवी में देखता था और आपकी तरह सच बोलने वाला हम समझते हैं कि देश में इने गुने पत्रकार हो सकते हैं। अगर वास्तव में पत्रकारिता का धर्म अगर निभाने का काम कोई कर रहा है, जो हमने रीड किया है, तो pragya mishra, आपका ultachasma भी मैं देखता हूँ।
अरे बहुत बढ़िया, धन्यवाद सर, धन्यवाद, बहुत ही बढ़िया।
<laughs>
<laughs> तो भाई नेता राजभर जी जैसा हो तो आपने आप आज हमें आपसे मिलकर बहुत मजा आवेला, बहुत मजा आवेला।
चलिए, हमको भी बहुत आनंद आया है।
<laughs> ठीक है, तो भाई आज हमारे साथ थे सुभाषपा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री Om Prakash Rajbhar जी।
<laughs>
इनके साथ बातें करके बहुत ही मजा आवेला और आप लोग कमेंट में बतावेला कि आप लोगन का कैसा लगेला। तो हमारी तरफ से आपको 2022 चुनाव के लिए खूब सारी शुभकामनाएं और हम चाहते हैं कि आप बहुत बढ़िया काम करें। बहुत बहुत
थैंक यू, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और 2022 में भागीदारी संकल्प मोर्चा की सरकार बनेगी तो आपको पहला निमंत्रण दूंगा बुलाने के लिए।
हम्म, क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद।
<laughs>
INTERVIEW लेने आएंगे आपका हम जरूर जरूर जरूर। तो भाई आप लोग देखेला, सोचेला, परखेला, तब जाकर वोट देवेला। जय हिंद।